जिस बेटे को महिला ने दिया जन्म, अब उसी के बच्चे की बनने जा रही है माँ। दादी नहीं, माँ कहेगी पोती। जी हाँ, दुनिया भर से अजीबो गरीब किस्से देखने को और सुनने को मिलते हैं। कई बार तो माँ और बेटी एक साथ गर्भवती होकर लगभग दो पीढ़ियों को एक साथ जन्म देते हैं, तो वहीं कई बार सास और बहू भी साथ बच्चे को जन्म देती है। लेकिन आज हम आपको एक इन सब से अलग एक अनोखी कहानी बताने जा रहे हैं, जिसमें अपने बच्चे को जन्म देकर पाल पोस कर उसको बड़ा करने वाली महिला ही अब अपने सगे बेटे की मां बनने वाली है। जी हाँ, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। भले ही आपको ये थोड़ा अजीब लग रहा हो, लेकिन ये बिल्कुल सच है। आपको बता दें कि नैन्सी हॉक नाम की एक महिला की कहानी इन दिनों सोशल मीडिया पर खूब छाई हुई है। नैन्सी हॉक ने जिस बच्चे को जन्म देकर पाला पोसा और बड़ा किया, अब वह उसी के बच्चे की मां बनने जा रही है। छप्पन साल की ये महिला अपने ही सगे बेटे के बच्चे को अपने गर्भ में पाल रही है। नवंबर के महीने में वह अपनी पोती को जन्म देने वाली है। पोती उन्हें दादी नहीं बल्कि मम्मी कहेगी। तो चलिए आपको बताते हैं इस अनोखी कहानी के बारे में। छप्पन साल की नैन्सी होक अपने ही बेटे के बच्चे की मां बनने जा रही है। इसके लिए उन्होंने सैरोगेसी का सहारा लिया। पहले तो ये बात किसी को मालूम नहीं थी, लेकिन उन्होंने एक वीडियो बनाकर उसे इंस्टाग्राम पर शेयर किया, जिसके बाद वह तेजी से वायरल हो गया। नैन्सी होक आम दादियों से अलग अपनी पोती को उसके जन्म से पहले ही अपनी कोख में पाल रही है। उन्होंने अपने बेटे के बच्चे को जन्म देने का फैसला किया है। अमेरिका के उताह की रहने वाली नैन्सी के बत्तीस साल के बेटे जेफ और तीस साल की बहू कैम्ब्रिया के बच्चे को नवंबर में जन्म देने जा रही है। डेली स्टोरी की रिपोर्ट के अनुसार नैन्सी होक ने अपने बेटे और बहू के लिए एक सैरोगेट मदर बनने का निर्णय लिया और बहुत ही जल्द वह अपनी पोती को खुद जन्म देने जा रही है। पहले तो छप्पन वर्ष से नैन्सी के इस निर्णय को सुनने के बाद परिवार के सभी लोगों को झटका लगा था, परंतु जब डॉक्टर के द्वारा इसे सुरक्षित बताया गया तो सभी इसके लिए राज़ी हो गए। आपको बता दें कि ऐसा नहीं है कि ये उनकी पहली पोती है, इससे पहले भी उनके घर में चार बच्चे हैं जिन्हें उनकी बहू ने ही जन्म दिया। हालांकि दोनों बार जुड़वा बच्चे हुए हैं, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी तकलीफ़ों से गुजरना पड़ा था। ऐसी स्थिति में जब परिवार को बढ़ाने की बात हुई तो इस बार नैन्सी ने इस जिम्मेदारी खुद उठाने का निर्णय लिया और वह इससे बेहद खुश है।
पहले ही वह पांच स्वस्थ बच्चों को जन्म दे चुकी हैं और अब भी उनको कोई ज़्यादा परेशानी नहीं हो रही है। वहीं सोशल मीडिया पर ये कहानी वायरल होने के बाद कुछ सोशल मीडिया यूज़र्स इस परिवार की खूब आलोचना कर रहे हैं, तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जो परिवार के इस कदम की सराहना कर रहे हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और स्टोरी पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।